बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं में हिंदी व्याकरण के अंतर्गत Vakya Roopantaran के बारे में पढ़ेंगे। Vakya Roopantaran क्या होता है, Vakya Roopantaran कैसे किया जाता है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने से पहले हमें ये जानना आवश्यक है कि वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य के कितने अंग होते हैं और वाक्य के कितने भेद होते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं वाक्य किसे कहते हैं। बच्चों, जैसा कि हम सबको पता है, शब्दों की रचना वर्णों के सार्थक मेल से होती है। इन्हीं अर्थपूर्ण शब्दों के सार्थक एवं व्यवस्थित मेल से ही वाक्य बनते हैं। ठीक है, तो जो शब्द हैं वो वर्णों के मेल से बनते हैं और अर्थपूर्ण शब्दों के मेल से वाक्य की रचना होती है। तो वाक्य किसे कहते हैं, आइए देखते हैं वाक्य की परिभाषा। सार्थक शब्दों का ऐसा समूह जो अपना व्यवस्थित अर्थ दे अथवा एक अपेक्षित अर्थ की ओर संकेत करे, उसे वाक्य कहते हैं। ठीक है, अर्थपूर्ण शब्दों का ऐसा समूह जो एक व्यवस्थित अर्थ, अर्थ दे, उसे ही हम वाक्य कहते हैं। आइए वाक्य के अंग देखते हैं। वाक्य के दो अंग होते हैं, एक है उद्देश्य और दूसरा है विधेय। तो पहला वाक्य का अंग है उद्देश्य। वाक्य का वह अंग जिसके विषय में कुछ कहा जाए उसे उद्देश्य कहते हैं। ठीक है, वाक्य में जिस व्यक्ति या वस्तु के संबंध में कुछ कहा जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं। ठीक है, अत-, अतः हम कह सकते हैं कि कार्य करने वाले को ही उद्देश्य कहा जाता है। और वाक्य का दूसरा अंग होता है विधेय। वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाए उसे विधेय कहते हैं। ठीक है, तो वाक्य में उद्देश्य के संबंध में जो कुछ भी कहा जाता है उसे विधेय कहते हैं। आइए उद्देश्य और विधेय क्या होता है इसे उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। तो देखिए उदाहरण, पहला उदाहरण है चित्रकार चित्र बनाता है। ठीक है, इसमें उद्देश्य चित्रकार है, क्योंकि काम करने वाला चित्रकार है, कर्ता चित्रकार है। वाक्य चित्रकार के बारे में कहा गया है तो चित्रकार उद्देश्य है। और चित्रकार के संबंध में जो कुछ कहा गया वह विधेय है। तो चित्र बनाता है, ये चित्रकार के संबंध में कहा गया है तो चित्र बनाता है विधेय है। दूसरा वाक्य देखिए, जवान देश की रक्षा करते हैं। ठीक है, इसमें वाक्य जवान के लिए कहा गया है तो जवान क्या होगा? उद्देश्य होगा। और बाकी जितनी चीजें जवान के संबंध में कही गई हैं, क्या कही गई हैं? देश की रक्षा करते हैं, तो देश की रक्षा करते हैं विधेय होगा। ठीक है, तो पहले वाक्य में चित्रकार चित्र बनाता है, इस वाक्य में चित्रकार उद्देश्य है और चित्र बनाता है विधेय है। और दूसरा वाक्य, जवान देश की रक्षा करते हैं, इस वाक्य में जवान उद्देश्य है और देश की रक्षा करते हैं विधेय है। तो आइए अब जानते हैं वाक्य के भेद। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं। ठीक है, रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं। पहला भेद है सरल वाक्य, दूसरा भेद है संयुक्त वाक्य और तीसरा भेद है मिश्र वाक्य। आइए एक एक करके तीनों के बारे में जानते हैं। पहला भेद सरल वाक्य। जिन वाक्यों में एक उद्देश्य तथा एक विधेय होता है उन्हें सरल वाक्य कहते हैं। ठीक है, सरल वाक्य की यही पहचान है, उसमें एक उद्देश्य और एक विधेय होगा। ठीक है, और मुख्य क्रिया भी एक ही होती है। इसे उदाहरण से समझते हैं। देखिए, पहला उदाहरण है वर्षा हो रही है। जैसे यहाँ पर एक ही उद्देश्य है वर्षा और एक ही विधेय है हो रही है, तो ये क्या है? सरल वाक्य। दूसरा उदाहरण देखिए, मोहन पतंग उड़ा रहा उड़ा रहा है। इस वाक्य में एक ही उद्देश्य है मोहन और एक ही विधेय है पतंग उड़ा रहा है। तो जिन वाक्यों में एक उद्देश्य एक विधेय होता है उन्हें सरल वाक्य कहते हैं। वाक्य का दूसरा भेद है संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य किन्हें कहते हैं?
जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य किसी समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं, उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। संयुक्त वाक्य के उपवाक्य किंतु, परंतु, और, तथा, इसलिए, या, अथवा, अन्यथा, अतः आदि योजकों से जुड़े होते हैं। ठीक है तो जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य किसी समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं, वो संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। संयुक्त वाक्य के जो उपवाक्य हैं, वो समु, किन समुच्चय बोधक अव्ययों से जुड़े होते हैं, उनके कुछ उदाहरण हमने यहाँ पर बताए हैं। वो हैं किंतु, परंतु, और, तथा, इसलिए, या, अथवा, अन्यथा, अतः। ठीक है, ऐसे ही योजकों से, ऐसे ही समुच्चय बोधक अव्ययों से या योजकों से जो दो स्वतंत्र वाक्य जुड़े होते हैं, वे संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। और संयुक्त वाक्य की ये विशेषता होती है कि ये जो दोनों उपवाक्य हैं, अपने आप अर्थपूर्ण होते हैं। आइए उदाहरण से समझते हैं। पहला उदाहरण है, माँ बाजार गई और सब्जी लेकर आई। तो यहाँ देखिए दो उपवाक्य हैं। पहला उपवाक्य है माँ बाजार गई और दूसरा उपवाक्य है सब्जियां लेकर आई। ठीक है, दोनों ही अपने आप में पूर्ण अर्थ देने वाले हैं। माँ बाजार गई पूर्ण अर्थ बताने वाला, पूर्ण अर्थ देने वाला वाक्य है। सब माँ सब्जियां लेकर आई, ये भी अपने आप में अर्थपूर्ण उपवाक्य है। और इन दोनों उपवाक्यों को और योजक के माध्यम से जोड़ा गया है। ठीक है, तो जब दो स्वतंत्र अर्थपूर्ण उपवाक्य किसी योजक चिन्ह, किसी योजक शब्द से जुड़े होते हैं, समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं, तो वह संयुक्त वाक्य कहलाता है। दूसरा उदाहरण देखिए, राम बीमार है इसलिए स्कूल नहीं आया। यहाँ पर भी दो उपवाक्य हैं, राम बीमार है, ये पहला उपवाक्य है। दूसरा उपवाक्य है वह स्कूल नहीं आया। ठीक है, तो दोनों उपवाक्य अपने आप में अर्थपूर्ण हैं और इन्हें इसलिए समुच्चय बोधक अव्यय से जोड़ा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर भी दो स्वतंत्र उपवाक्य एक समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े हुए हैं, इसलिए ये संयुक्त वाक्य है। वाक्य का तीसरा भेद है मिश्र वाक्य।
मिश्र वाक्य किसे कहते हैं? जिस वाक्य में एक मुख्य उपवाक्य हो और अन्य उपवाक्य उस पर आश्रित हो। आश्रित हो मतलब निर्भर हो, अर्थ पूरा करने के लिए उसकी आवश्यकता हो, उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। मिश्र वाक्य के उपवाक्य की जैसा तैसा, जो, वह, जब तक, क्योंकि आदि योजकों से जुड़े रहते हैं। ठीक है, तो जिस वाक्य में एक मुख्य उपवाक्य या प्रधान उपवाक्य हो और अन्य उपवाक्य उस पर आश्रित हो, तब ऐसे वाक्यों को मिश्र वाक्य कहते हैं। और मिश्र वाक्य के उपवाक्य की जैसा तैसा, जो, वह, जब तब, क्योंकि आदि योजकों से जुड़े हुए होते हैं। आइए उदाहरण से देखते हैं। देखिए पहला उदाहरण, जैसे ही शाम हुई बिजली चली गई। ठीक है, तो यहाँ पर दो उपवाक्य हैं, जैसे ही शाम हुई बिजली चली गई। ठीक है, तो जैसे ही शाम हुई अपने आप में पूरा अर्थपूर्ण नहीं है। ठीक है, इसके लिए दूसरे उप अर्थ पूरा करने के लिए दूसरे उपवाक्य की आवश्यकता है, तो ये मिश्र वाक्य होगा। दूसरा उदाहरण देखिए, जब आंधी आई तो धूल उड़ने लगी। यहाँ पर पहला वाक्य दे, उपवाक्य देखिए, जब आंधी आई, और ये अपने आप में पूर्ण अर्थ नहीं देता है। ठीक है, इसका इसका पूर्ण अर्थ प्राप्त करने के लिए दूसरा उपवाक्य साथ में होना आवश्यक है। तो ये मिश्र वाक्य का उदाहरण हुआ। ठीक है, तो अब हमने पढ़े वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। सरल वाक्य की क्या पहचान होती है? इसमें एक उद्देश्य और एक ही विधेय होता है। संयुक्त वाक्य की क्या पहचान होती है? इसमें दो या अधिक उपवाक्य होते हैं, लेकिन इस संयुक्त वाक्य के उपवाक्य पूर्ण रूप से स्वतंत्र होते हैं, अर्थपूर्ण होते हैं और उन्हें और तथा इसलिए जैसे जो समुच्चय बोधक हैं इनके माध्यम से जोड़ा जाता है। तीसरा भेद है मिश्र वाक्य। मिश्र वाक्य में एक मुख्य उपवाक्य होता है और अन्य उपवाक्य उस पर आश्रित होते हैं। और मिश्र वाक्य के जो उपवाक्य हैं वो जो, जब तब, जैसे तैसे, आदि योजकों के माध्यम से जुड़े हुए होते हैं। आइए अब जानते हैं वाक्य रूपांतरण। ठीक है, वाक्य रूपांतरण, रूपांतरण मतलब रूप में परिवर्तन। ठीक है, तो वाक्य रूपांतरण क्या होता है? वाक्य को एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित करना। तो वाक्य रूपांतरण करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि वाक्य के भाव और विचार में कोई अंतर ना आए। ठीक है, वाक्य रूपांतरण करते समय हमें ये ध्यान रखना होता है कि वाक्य में जो हम रूपांतरण करते हैं उस समय वाक्य के अर्थ में और उसके भाव में परिवर्तन नहीं आना चाहिए। आइए देखते हैं वाक्य रूपांतरण कैसे करते हैं। पहला है सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य में रूपांतरण। ठीक है, अब सरल वाक्य को संयुक्त वाक्य में कैसे रूपांतरित करते हैं, तो आइए पहले देखते हैं उदाहरण के माध्यम से। सरल वाक्य दिया हुआ है, बादल घिरते ही मोर नाचने लगा। ठीक है, अब जब हम सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य में बदलेंगे तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि सरल वाक्य को दो भागों में बांटना होगा। इस तरह बांटना होगा कि दो क्रियाएं बन जाएं। ठीक है, और फिर उसके बाद जब दो वाक्य बन जाएंगे उन वाक्यों को और, तथा, अथवा, इसलिए, किंतु, परंतु जैसे समुच्चय बोधक अव्ययों से जोड़ देना है। तो आइए इसे देखते हैं। बादल घिरते ही मोर नाचने लगा। तब इसे हम दो उपवाक्यों में बदलें। पहले तो पहला बादल घिरे और दूसरा मोर नाचने लगा। ठीक है, तो यहाँ पर दो उपवाक्य बन गए और दोनों स्वतंत्र हैं। इनको हम और तथा जैसे समुच्चय बोधक अव्यय के से, से जोड़ देंगे। तो इसका संयुक्त वाक्य में रूपांतरण क्या हो जाएगा? बादल घिरे और मोर नाचने लगा। आइए एक और उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। सरल वाक्य दिया है, अंकित आते ही खेलने लगा। ठीक है, अब इसको दो उपवाक्यों में बांटेंगे। तो देखिए कैसे बांट सकते हैं। अंकित आया और अंकित खेलने लगा। अब इसको और तथा समुच्चय बोधक अव्यय से जोड़ देंगे। अंकित आया और खेलने लगा।
ठीक है, अब अगला रूपांतरण देखते हैं, सरल वाक्य से मिश्र वाक्य में। ठीक है, अब सरल वाक्य से मिश्र वाक्य में किस तरीके से वाक्य रूपांतरण होता है, तो उदाहरण देखिए, सरल वाक्य दिया गया है, बादल घिरते ही मोर नाचने लगा। ठीक है, तो अब हम सरल से मिश्र में बदलने के लिए फिर से सरल वाक्य को दो उपवाक्यों में विभाजित करेंगे। तो एक उपवाक्य हो गया बादल घिरा और दूसरा उपवाक्य हो गया मोर नाचने लगा। ठीक है, और अब ऐसे हमने पढ़ा था मिश्र वाक्य के योजक क्या हैं, चूंकि, जो, जब, जैसे, इन योजकों से दोनों उपवाक्यों को जोड़ देंगे। तो जैसे ही बादल घिरे मोर नाचने लगा, ये हो गया मिश्र वाक्य। एक और उदाहरण देखते हैं। देखिए, सरल वाक्य दिया है, परिश्रमी को ही सफलता मिलती है। तो इसे जब हम मिश्र वाक्य में बदलेंगे तो ये हो जाएगा, जो परिश्रमी होता है उसे ही सफलता मिलती है। अगला देखते हैं, संयुक्त वाक्य से सरल वाक्य में रूपांतरण। तो संयुक्त वाक्य को सरल वाक्य में बदलने के लिए योजक शब्द हटाना होता है और अर्थ में परिवर्तन किए बिना उपवाक्य को पदबंध में बदलना होता है। तो देखिए, संयुक्त वाक्य दिए, जो दिया गया है, कवि ने कविता सुनाई और श्रोता हंस पड़े। तो यहाँ पर योजक शब्द दिया है और। तो जब हम इस संयुक्त वाक्य को सरल वाक्य में बदलेंगे तो ये जो योजक शब्द है इसे हटाएँगे। तो जब हम इसका सरल वाक्य बनाएँगे तो ये हो जाएगा, कवि की कविता सुनकर श्रोता हंस पड़े। एक और उदाहरण देखते हैं। संयुक्त वाक्य देखिए दिया गया है, सुबह हुई और चिड़ियां चहचहाने लगी। यहाँ पर योजक शब्द दिया है और। जब हम सरल वाक्य में बदलेंगे तो योजक शब्द को हटाएँगे तो ये हो जाएगा, जब हम इस संयुक्त वाक्य को सरल वाक्य में रूपांतरित करेंगे तो ये हो जाएगा, सुबह होते ही चिड़ियां चहचहाने लगी। अगला देखते हैं, मिश्र वाक्य से सरल वाक्य में रूपांतरण। तो मिश्र वाक्य को जब हम सरल वाक्य में बदलते हैं तो इसके लिए भी पहले हमें योजक शब्द को हटाना होता है और फिर उपवाक्य को पदबंध में रूपांतर बदलना होता है। देखिए मिश्र वाक्य दिया है, जब मैं स्टेशन पर पहुंचा गाड़ी जा चुकी थी। यहाँ पर योजक है जब।
तो जब हम सरल वाक्य में बदलेंगे तो इस योजक शब्द को हटाएँगे। तो इसका सरल वाक्य हो जाएगा, मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले गाड़ी जा चुकी थी। एक और उदाहरण देखिए, मिश्र वाक्य दिया है, जिनकी आय कम है उन्हें मितव्ययी होना चाहिए। ठीक है तो इन यहाँ पर योजक शब्द हैं जिनकी और उन्हें। तो जब हम इसे सरल वाक्य में बदलेंगे तो ये हो जाएगा, कम आय वालों को मितव्ययी होना चाहिए। ठीक है तो जिनकी आय कम है, इसके लिए पदबंध बन गया कम आय वालों को। तो कम आय वालों को मितव्ययी होना चाहिए। अगला है संयुक्त वाक्य से मिश्र वाक्य में रूपांतरण। तो संयुक्त वाक्य को मिश्र वाक्य में बदलने के लिए योजक शब्द हटाकर ऐसे उपवाक्य बनाने होते हैं जो एक दूसरे पर आश्रित हों। देखिए, संयुक्त वाक्य दिया है, पाठ समाप्त हुआ और घंटी बज गई। यहाँ पर दो स्वतंत्र उपवाक्य हैं, पाठ समाप्त हुआ और दूसरा है घंटी बज गई। योजक शब्द है और। तो जब हम इसे मिश्र वाक्य में बदलेंगे तो योजक शब्द हटाएँगे और जो दो ऐसे उपवाक्य बनाएँगे जो एक दूसरे पर आश्रित हों। तो इसका मिश्र वाक्य हो जाएगा, जैसे ही पाठ समाप्त हुआ वैसे ही घंटी बज गई। एक और उदाहरण देखिए, संयुक्त वाक्य, मैं अच्छा खेला किंतु हार गया। तो यहाँ पर भी जो दो स्वतंत्र उपवाक्य हैं उन्हें आश्रित उपवाक्यों में बदलेंगे। तो इसका मिश्र वाक्य हो जाएगा, यद्यपि मैं अच्छा खेला फिर भी हार गया। अगला देखते हैं, मिश्र वाक्य से संयुक्त वाक्य में रूपांतरण। मिश्र वाक्य को संयुक्त वाक्य में बदलने के लिए पहले उस वाक्य को दो सरल वाक्यों में बदलते हैं और फिर उचित योजक शब्दों से उन्हें जोड़ देते हैं। देखते हैं कैसे। देखिए, मिश्र वाक्य दिया है, जब मंत्री का भाषण समाप्त हो गया तब वह घर आ गए। ठीक है, मिश्र वाक्य है, जब और तब योजक शब्दों से जुड़ा हुआ है। तो जब हम इसे संयुक्त में बदलेंगे तो पहले इस मिश्र वाक्य से दो सरल वाक्य बनाएँगे और उसे फिर उचित योजक शब्द से जोड़ देंगे। तो एक सरल वाक्य बनेगा, मंत्री का भाषण समाप्त हो गया, और दूसरा वाक्य, वह घर आ गए।
तो इसका संयुक्त वाक्य हो जाएगा, मंत्री का भाषण समाप्त हो गया और वह घर आ गए। एक और उदाहरण देखिए, मिश्र वाक्य दिया है, जैसे ही सुबह हुई चिड़ियां चहचहाने लगी। तो यहाँ पर भी इसे हम संयुक्त में बदलने के लिए दो सरल वाक्यों में बदलेंगे और फिर योजक शब्द से जोड़ देंगे। तो इसमें एक सरल वाक्य हो जाएगा सुबह हुई और दूसरा सरल वाक्य हो जाएगा चिड़ियां चहचहाने लगी। इन दोनों सरल वाक्यों को योजक शब्द से जोड़ देंगे तो ये बन जाएगा संयुक्त वाक्य। क्या बनेगा इसका? सुबह हुई और चिड़ियां चहचहाने लगी। ठीक है, तो ये था वाक्य का रूपांतरण। तो बच्चों, आज हमने वाक्य के भेद और उसको एक भेद से दूसरे भेद में किस तरीके से रूपांतरित करते हैं इसके बारे में सीखा। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको Vakya Roopantaran समझ में आ गया होगा और निरंतर अभ्यास से आप इसे सीखेंगे। धन्यवाद।